तो इसी बीच बड़ी खबर ग्वालियर से आ रही है। आपको बता दें जहां महाराज बाड़े को संवारने की पहल की जा रही है, पिंक सिटी की तर्ज पर होगा महाराज बाड़े का निर्माण। आपको बता दें कि संस्कृति और धरोहर के हिसाब से इसका विकास किया जाएगा। उदयपुर और जयपुर सिटी की तर्ज पर ही यहां डेवलपमेंट होगा। मंत्री तुलसी सिलावट ने इसके आदेश दे दिए हैं। निगम आयुक्त किशोर कन्याल को ये निर्देश दिए गए हैं। तो बड़ी खबर ग्वालियर से इस वक्त ये बता रहे हैं, जहां अब महाराज बाड़े को संवारने की जो कवायद है, जो पहल है, वो तेज हो जाएगी। पिंक सिटी की तर्ज पर ही इसको संवारा जाएगा, इसका निर्माण किया जाएगा। संस्कृति और धरोहर के हिसाब से इसका विकास भी किया जाएगा, इसका विकास होगा। आपको ये भी बता दें कि उदयपुर और जयपुर सिटी की तर्ज पर ही यहां पूरा डेवलपमेंट होना है और मंत्री तुलसी सिलावट ने इसके आदेश जो हैं निगम आयुक्त को दे दिए हैं और जल्द ही ये जो कवायद है वो शुरू हो जाएगी। पिंक सिटी की तर्ज पर होगा महाराज बाड़े का निर्माण। संस्कृति और धरोहर के हिसाब से इसका विकास किया जाएगा। तो ग्वालियर से इस वक्त ये बड़ी खबर, जहां महाराज बाड़े को संवारने की पहल जल्द शुरू हो जाएगी।
चलिए नासिर गौरी हमारे संवाददाता ज्यादा जानकारी के साथ फोन लाइन पर जुड़े हैं। नासिर, आने वाले दिनों में महाराज बाड़े की किस तरह से तस्वीर बदलने वाली है?
देखिए, आज ग्वालियर के प्रभारी मंत्री हैं तुलसी सिलावट, वो निरीक्षण करने आए थे। महाराज बाड़े का उन्होंने निरीक्षण किया और उसके बाद निगम के अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि वो बाड़े को जो ग्वालियर की धरोहर है और संस्कृति है उसके हिसाब से डेवलप किया जाए। उसके साथ ही उदयपुर और जयपुर में जिस तरह से पिंक सिटी के रूप में उसको डेवलप किया गया है, उसी तरह से ग्वालियर को महाराज बाड़े को डेवलप किया जाए और बाकायदा एक सा बोर्ड होना चाहिए, एक सा दुकान का कलर होना चाहिए, उनका साइज एक सा होना चाहिए, यानी कि जो दुकान कोई भी बाहर से व्यक्ति आता है तो उसको अनुभव हो कि वो जयपुर या उदयपुर जैसे सिटी में आया हुआ है। क्योंकि ग्वालियर अगर बात की जाए तो ग्वालियर बहुत ही ज्यादा धरोहर के नाम से बहुत ज्यादा मशहूर है और Maharajbada heart of city कहा जाता है ग्वालियर का। और वहां भी जो आर्किटेक्ट है बहुत जो उधर हिस्टोरिकल इमारतें हैं तो उसको भी उन्होंने डेवलप करने का जो आदेश है वो दिए हैं।
चलिए, बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए।
तो ग्वालियर से ये खबर हम आपको बता रहे थे और जिस तरीके से हमारे संवाददाता नासिर बता रहे थे कि अगर यहाँ पे इसका ये डेवलपमेंट होता है तो पर्यटन की दृष्टि से और ज्यादा डेवलप हो जाएगा ग्वालियर। तो संस्कृति और धरोहर के हिसाब से अब महाराज बाड़े का जो है वो विकास किया जाएगा। मंत्री तुलसी सिलावट ने इसके आदेश दे दिए हैं।